तो दोस्तों आ गया हूँ एक और Jieshuo की वीडियो लेके आप सभी के लिए। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Dynamic content Reading settings के बारे में, जो कि हमें रीडिंग सेटिंग्स के अंदर मिलता है। अगर आपने इस सीरीज़ की पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो ज़रूर से देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं और काफ़ी यूज़फुल भी हैं। जो Jieshuo यूज़ करते हैं या करना चाह रहे हैं तो आप पिछली वीडियोस को ज़रूर देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके। हम रीडिंग सेटिंग्स के अंदर पहुंच चुके हैं, उससे पिछली general setting, T T S setting, feedback setting और ऑपरेशन सेटिंग कंप्लीट हो चुकी हैं और आगे भी वीडियोस लगातार आती रहेंगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और सभी के साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा जो Jieshuo सीखना चाह रहे हैं या फिर सीख चुके हैं और कुछ नया सीखना चाह रहे हैं तो हमारे इस चैनल को आप शेयर कर सकते हैं, वीडियोस को शेयर कर सकते हैं और ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा, ब्लाइंड्स तक, ताकि इतना अच्छा screen reader सब तक पहुंच सके। ठीक है, और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पे आपको Jieshuo से रिलेटेड सारे जो टूल्स वगैरह होती हैं, सारी जो चीज़ें होती हैं वो मिल जाएंगी। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारा जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हो। ठीक है, कोई भी क्वेश्चन रहता है आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो। Jieshuo का अलग से भी है, एंड्रॉइड का भी अलग से है, वहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ सकते हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट कीजिए, हम उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर ऐसा हुआ कि वीडियो में समझाना अच्छा रहेगा तो हम उसके लिए वीडियो भी बना देंगे। ठीक है, आप जैसा बताएंगे वैसा किया जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज की इस छोटी सी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं Dynamic content Reading settings के बारे में। तो दोस्तों हम आ गए हैं Jieshuo के अंदर, चलते हैं रीडिंग सेटिंग्स के अंदर।
5 Reading settings. Reading settings.
अब चलेंगे चौथे नंबर पर Dynamic content Reading settings के अंदर।
4 Dynamic content reading settings. Dynamic content reading settings.
अब यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, सभी के बारे में एक एक करके बात करते हैं।
Dynamic content reading settings.
ये हेडिंग है।
1 Red progress bar checkbox on controls, whether changes to the currently focused progress bar are read automatically.
अब इसका काम ये है कि जो progress bar हो-, होते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि जब हम व्हाट्सएप में वॉइस मैसेज सुनते हैं तो उसका progress bar चल रहा होता है। ठीक है, zero zero one, zero zero two, zero zero three, zero zero four, इस तरीके से progress bar चल रहा होता है। इस वीडियो के नीचे भी ड्यूरेशन चल रही होगी, ठीक है, वो भी एक progress bar है। तो अगर आप चाहते हो कि जैसे आप उस पर फिंगर रखो, जैसे व्हाट्सएप पे आप वॉइस मैसेज सुन रहे हो, progress bar चल रहा है zero zero one, zero zero two, उस पर जैसे आप फिंगर रखो या फिर आपका कर्सर वहाँ पे चला जाए तो जो जो वो चेंज हो रहा है, क्योंकि progress bar चल रही है, जाहिर सी बात है वो progress bar आगे भी तो बढ़ेगा ना, zero zero one, zero zero two, zero zero three रुकेगा तो तब ना वो, क्योंकि जब हम पॉज कर देंगे, वॉइस मैसेज पॉज कर देंगे या वीडियो पॉज कर देंगे तब जाके वो रुकेगा। तो मान लीजिए प्ले हो रहा है और आपने उसके ऊपर progress bar के ऊपर अपनी फिंगर रखी तो Automatically रीड करना शुरू कर दे वो zero zero one, zero zero two, zero zero three, या फिर सिर्फ जैसे आपने फिंगर रखी जो लास्ट था जैसे ज़ीरो ज़ीरो वन, बस इतना बोल के चुप हो जाए, उसके बाद वो चेंजेस आ रही हैं वो सब रीड ना करे, ठीक है। बहुत लोगों को ये दिक्कत भी होती है, ठीक है। अब इसका एक फ़ायदा भी है, एक नुकसान भी है, ठीक है। फ़ायदा ये है कि मान लीजिए आपने इसे ऑन कर लिया, यूज़ करना चाहते हैं, अब इससे होगा क्या कि progress bar Automatically वो रीड करेगा। जैसे अभी यूट्यूब में आप वीडियो देख रहे हो, ये इसका ड्यूरेशन चल रही है, ठीक है, कितने मिनट की ये वीडियो है वो चल रही है, ठीक है, कितने मिनट ख़त्म हो गई है वो सब चल रहा है। उस पर आप फिंगर रखोगे वो Automatically रीड करना शुरू कर देगा, क्योंकि वीडियो आगे जा रही है, ठीक है, सेकंड्स आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, तो जैसे जैसे सेकंड्स बदल रहे हैं वो Automatically रीड करता चला जाएगा आपका टीटीएस। ये इसका नुकसान है। और इसका फ़ायदा ये है कि आप जैसे आप उस पर progress bar पे फिंगर रखोगे तो वॉल्यूम अप बटन को दबाओगे तो progress bar आगे जाएगा, ठीक है, और वॉल्यूम डाउन बटन को दबाओगे तो progress bar पीछे जाएगा, ठीक है। ये इसका फ़ायदा है। हम यहाँ हमने किसी भी progress bar को आगे या पीछे बढ़ाने के लिए वॉल्यूम की का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसके काम के लिए आता है, ठीक है। अगर आपके पास कोई भी ये क्वेश्चन लेके आता है कि मैं अपने progress bar को वॉल्यूम की से एडजस्ट करना चाहता हूँ, आगे पीछे करना चाहता हूँ, तो आप उसे ये वाला option ऑन करने के लिए कहेंगे, ठीक है। अब इसका अगर आप नहीं चाह रहे कि मैं इस feature को ना यूज़ करूं, क्योंकि नुकसान तो वो मैंने बता दिया ना कि Automatically रीड करता चला जाएगा, तो उसका फ़ायदा ये हो जाएगा कि वॉल्यूम की से हम आगे पीछे कर पाएंगे स्लाइडर को, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए आप यूज़ ही नहीं करना चाहते, आप नहीं चाहते कि इसका जो नुकसान है वो आपको उठाना पड़े, यानी Automatically रीड करे, ठीक है, तो अगर आपने इसे ऑफ कर दिया तो इसका नुकसान ये भी है कि आप वॉल्यूम की से ऑफ करने के बाद आगे पीछे नहीं कर पाओगे स्लाइड को, ठीक है, तो ये इसका नुकसान भी है, ठीक है। तो अब आपके ऊपर है कि अगर आप वॉल्यूम की वाला फ़ायदा उठाना चाहते हो तो आपको ऑन करना पड़ेगा, अगर आप वॉल्यूम की वाला भी नहीं उठाना चाहते और ये भी नहीं चाहते कि भैया Automatically वो रीड करना शुरू कर दे, तो आप इसे ऑफ ही रखिएगा, ठीक है। आपके ऊपर है, मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं, सभी सब कुछ क्लियर कर दिया। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। आगे चलते हैं।
To automatically read changes in the currently focused item checkbox off controls whether changes in the currently focused item are read automatically.
ऊपर वाला जो था वो progress bar के लिए था कि progress bar में कुछ भी चेंज आएगा तो Automatically रीड करेगा। ये भी उसी के जैसा है लेकिन थोड़ा सा चेंज है। इसमें यह है कि अगर मान लीजिए किसी भी चीज़ के ऊपर आपका फोकस है, मान लीजिए व्हाट्सएप के ऊपर है, व्हाट्सएप के ऊपर है, अगर उस जहाँ पे आपने कर्सर रखा है उस व्हाट्सएप के ऊपर, एप्लीकेशन के ऊपर, वहाँ पे कोई भी चेंज आता है, व्हाट्सएप की जगह ऑटोमेटिकली यूट्यूब आ जाता है, फेसबुक आ जाता है, कुछ भी आ जाता है, तो क्या ऑटोमेटिकली वो चीज़ों को रीड करना शुरू कर दे? जैसे आपने देखा होगा, मान लीजिए आप मेरे से चैट कर रहे हो व्हाट्सएप के ऊपर, आपने मेरा नाम नितिन के नाम से सेव किया हुआ है, अब वहाँ पे ऊपर क्या आता है, चेंजेस हो, होती रहती है नाम के ऊपर, ठीक है, ऑनलाइन, ऑफलाइन, टाइपिंग, रिकॉर्डिंग, ठीक है, इस तरीके से चेंजिंग होती रहती है इन वर्ड्स की। तो Nitin online, Nitin offline, Nitin typing, Nitin recording, ये जो है चेंजेस हो रही है, ठीक है। तो अगर आप चाह रहे हो ये Automatically रीड करना शुरू कर दे जो भी चेंज आए, तो आप क्या करोगे, मेरे नाम के ऊपर फिंगर रख दोगे तो Automatically रीड करता चला जाएगा। लेकिन यहाँ पे मैं ये बता दूँ कि ये जो है तब काम करेगा जब आपका फोकस वहीं पे रहेगा। अब मान लीजिए उस पर आपने फिंगर रखी और उसके बाद तुरंत आपने और कहीं पे फिंगर रख दी जहाँ पे कोई चेंजेस होती नहीं है, ठीक है। मोर ऑप्शन पे मान लीजिए आपने फिंगर रख दी, वहाँ पे तो कुछ चेंज होगा ही नहीं, ठीक है, तो इसलिए वो रीड करेगा ही नहीं, ठीक है। तो अगर कोई ऐसा चीज़ है जिस जो Automatically अपने कुछ ना कुछ चेंजेस होती रहती है, तो उसकी वो चेंजेस आपको बताए या ना बताए, ठीक है। मैंने आपको व्हाट्सएप वाले ये एग्जांपल दे दिया है, ऐसे ही आप टेलीग्राम में और कहीं पे भी आप एग्जांपल ले सकते हैं। जैसे यूट्यूब के नीचे जो ऐड आ रही होती है वीडियो के, तो वो भी कई बार चेंजेस होती रहती है उसमें भी, तो वो भी Automatically रीड करे या ना करे, ठीक है, ऐसा है। तो आप इसे यूज़ भी कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, आपके ऊपर है।
3 red changing Windows title checkbox off.
टाइटल्स को वो रीड करे या ना करे Automatically, जब हम एक विंडो से दूसरी विंडो जाएं,
2 3 red changing Windows title checkbox off.
ठीक है, जब विंडो का टाइटल चेंज हो तो वो रीड करे या ना करे, ठीक है। जैसे
Access menu. Cancel. Dynamic con- 2 3 red change on. Access menu.
इस तरीके से जो भी चेंजेस होंगी विंडो के टाइटल के अंदर तो वो रीड करेगा,
Cancel. Dynamic content reading settings.
करे या ना करे, ठीक है। जो टाइटल्स होते हैं, ठीक है, उसमें अगर कुछ भी चेंज आता है तो वो रीड करे या ना करे। ऊपर वाला था वो था कि progress bar में चेंजेस होगी तब रीड करेगा Automatically, उसमें आपका progress bar पे होना चाहिए। और दूसरा वाला था कि करंटली फोकस आइटम जिस पे होगा आपका उस पर। इसमें टाइटल का है कि टाइटल में अगर कुछ चेंज होगा तो Automatically रीड करे या ना करे, ठीक है।
4 automatically read changes in the current window checkbox off controls. Whether changes in the current window home.
यहाँ पे पहले मैं अगले ऑप्शन को बताने से पहले एक और यहाँ पे क्वेश्चन क्लियर कर देता हूँ जो मेरे पास आया है, वो ये कि वो बोलते हैं कि हम ग्रुप में हैं या फिर कहीं पे भी हैं तो हम वॉइस मैसेज सुन रहे होते हैं व्हाट्सएप के अंदर, तो Automatically रीड करना शुरू कर देता है कि ये बंदा जो है वॉइस मैसेज रिकॉर्ड कर रहा है Automatically.
वो क्यों करता है? क्योंकि वो टाइटल में चेंज हो गया है, ठीक है। टाइटल में वहाँ पे आ रहा होता है कि वो रिकॉर्डिंग कर रहा है बंदा, तो इसलिए वो चेंज कर, चेंज हो जाता है, इस वजह से वो Automatically रीड कर देता है। तो आपको ये तीसरा वाला जो मैंने टाइटल वाला बताया वो नोट चेक ही रखना पड़ेगा, जब जाके आपकी ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी, ठीक है। जिसका एक क्वेश्चन था वो समझ भी गया होगा बंदा, ठीक है। तो आगे बात करते हैं चौथे ऑप्शन के बारे में।
4 Automatically read changes in the current window checkbox off controls, whether changes in the current window are automatically read.
अब ये पूरी विंडो में है, पूरी विंडो में कुछ भी चेंज होगा, ठीक है। ऊपर वाला था स्लाइडर के लिए, दूसरा वाला था करंटली फोकस आइटम के लिए, तीसरा था टाइटल के लिए, और ये चौथा जो है वो पूरी विंडो में कुछ भी चेंज हुई, ठीक है। व्हाट्सएप में जब आप मान लें मेरी चैट में हो तो ऊपर भले आपका मैसेज अटैच बटन के ऊपर, व्हाट्सएप में मेरी चैट में अटैच बटन के ऊपर कर्सर है, लेकिन पूरी विंडो है ना वो, मेरी चैट तो खुली हुई है, वहाँ पे ऊपर जो भी चेंज होगा नितिन ऑनलाइन, तो Automatically आपको रीड करके बताएगा नितिन ऑनलाइन। इस तरीके से वो जो भी चेंज होगा पूरी विंडो में, भले आप कहीं पे भी हो, मान लीजिए यूट्यूब में हो, नीचे जो ऐड आ रही है, ठीक है, तो वो Automatically रीड करेगा क्योंकि उसमें चेंज हो रहा है, विंडो में चेंज हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से काम करता है। चार ऑप्शन मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। यहाँ पे चार ही ऑप्शन हैं, पांचवा ऑप्शन नहीं है,
Dynamic content reading settings.
ठीक है, चार ही ऑप्शन हैं, मैं सभी आपको बता दिए हैं एग्जाम्पल के साथ कि किस तरीके से वर्क करते हैं। आप अपने हिसाब से ऑन या ऑफ यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है, चेक या नोट चेक रख सकते हैं। मेरे पास ऑन ऑफ बोल रहा है, आपके पास चेक या नोट चेक बोल, बोल रहा होगा। आप अपने हिसाब से इसे चेक या नोट चेक रख सकते हैं और अपनी सेटिंग को कंप्लीट कर सकते हैं। आपका कोई भी क्वेश्चन है आज की इस क्लास से तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए। धन्यवाद।